दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं bhains ke doodh ke fayade के बारे में। आप लोगों ने गाय के दूध के फायदे के बारे में बहुत सुनते हुए आ रहे हैं, हमने भी कई सारी वीडियोस बनाए हुए हैं, इंटरनेट पर भी यूट्यूब पर भी आपको बहुत सारी वीडियोस दिख जाएंगी जिसके अंदर गाय के दूध के बेनिफिट्स के बारे में बताए जाते हैं, लेकिन कोई भी भैंस के दूध के बारे में नहीं बताता। एक्चुअली है क्या कि भैंस के दूध के अपने अलग फायदे हैं और गाय के दूध के अपने अलग फायदे हैं, दोनों के ही अलग-अलग फायदे हैं और दोनों की ही जो अलग-अलग रिक्वायरमेंट है और दोनों ही प्रकार के रिक्वायरमेंट वाले इंसान हमारे भारत में रहते हैं। तो कौन से लोगों को गाय का दूध पीना चाहिए और कौन से लोगों को भैंस का दूध पीना चाहिए, इस पर भी हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करते हुए चलेंगे और भैंस के दूध में क्या-क्या फायदे हैं हम उसके बारे में बात करेंगे। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी सारी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक भी कर दें क्योंकि वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है। तो आइए दोस्तों, हम बात करते हैं कि भैंस के दूध में क्या फायदे हैं। तो एक्चुअली भैंस का दूध भी जैसे गाय का दूध कई सारे रोगों को दूर करता है, वैसे ही भैंस का दूध भी कई सारे रोगों को दूर करने में आपकी मदद करता है। समाज में एक आम धारणा हो चुकी है कि गाय का दूध ही फायदेमंद है और भैंस का दूध नुकसानदायक है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो एक अलग चीज है कि अगर हम क्वांटिटी ऑफ बेनिफिट्स की बात करें तो गाय के दूध में क्वांटिटी ज्यादा मिलेगा जो बेनिफिट्स वाली क्वांटिटी, लेकिन भैंस के दूध में जो क्वांटिटी ऑफ बेनिफिट है वो नंबर्स कम होंगे, लेकिन ये बेनिफिट्स बहुत बड़े हैं जो कि आपको जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या मिलता है, कौन-कौन सा पोषक तत्व इसके अंदर पाए जाते हैं। तो इसके अंदर 100 एम एल अगर मिल्क की बात करें तो उसके अंदर 237 कैलोरी पाई जाती है, 17.3% कैल्शियम पाया जाता है जो कि सबसे ज्यादा कैल्शियम भैंस के दूध में आपको मिलेगा। प्रोटीन 7.8%, विटामिन ए 4.3%, इसके अलावा पोटेशियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम व जिंक के साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है। तो इस टाइप के इसके अंदर बेनिफिट्स होते हैं। अब हम बात करते हैं एक्चुअली फायदे के बारे में और किन लोगों को लेना चाहिए। तो चूंकि यह प्रोटीन से भरपूर होता है, बहुत ही ज्यादा प्रोटीन इसके अंदर पाया जाता है, जिसकी वजह से यह मसल्स ग्रोथ में बहुत ही ज्यादा मदद करता है, आपके हड्डियों के लिए बहुत ही ज्यादा मदद करता है। यानी कि जिन लोगों को मसल्स गेन करना है, कुल मिला जुला करके जिनको बॉडी बनाना है, जिनका वजन नहीं बढ़ता है, जिनको अगर आसान भाषा में अगर हम बात करें, जिनको मोटा होना है, उनको भैंस का दूध पीना चाहिए। जिनको शारीरिक श्रम ज्यादा है, शरीर से ज्यादा मेहनत का काम करते हैं, पहलवानी वगैरह करते हैं, दौड़ने धूपने वगैरह का काम ज्यादा करते हैं, उनको जो है हमेशा भैंस का दूध पीना चाहिए। इसके लिए गाय के दूध से ज्यादा बेहतर भैंस का दूध है, आपके बॉडी को बनाने के लिए, आपके सेहत को बनाए रखने के लिए, आपको मजबूत बनाने के लिए।
भैंस का दूध बहुत अच्छा होता है जिनको पहलवानी करना है। और इसके अलावा जो बहुत ही ज़्यादा दुबले पतले हैं वो हमेशा उनको भैंस का दूध पीना चाहिए। उससे आपकी शरीर जल्दी बनेगी, मोटे जल्दी होंगे, आपका वजन जल्दी बढ़ेगा। और चूंकि इस कैल्शियम इसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है तो आपके हड्डियों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। जिन लोगों को हड्डियों में दर्द होता है, इस टाइप की प्रॉब्लम्स वगैरह रहती है, हड्डियों की किसी भी प्रकार की समस्या है, तो उन्हें भी जो है भैंस का दूध पीना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर कैल्शियम की मात्रा बहुत ही ज़्यादा है। उसके अलावा इसके अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत ही कम होता है, जिसके वजह से दिल की बीमारियों के लिए, दिल के लिए काफी अच्छा होता है, आपके ब्लड प्रेशर के लिए बहुत अच्छा होता है, ब्लड सर्कुलेशन को बनाए रखता है। लेकिन दिल के लिए माना जाए तो कहीं ना कहीं भैंस के दूध से ज्यादा गाय का दूध अच्छा होता है, लेकिन दिल के लिए भैंस का दूध भी खराब नहीं है, आप जो है इसको ले सकते हैं। तो इस तरीके से छोटी सी इंफॉर्मेशन थी, क्योंकि काफी दिनों से कमेंट आ रहे थे कि आप सिर्फ गाय के दूध के बारे में बताते हैं, भैंस के दूध के बारे में नहीं बताते हैं। तो इसीलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो डेडिकेटेड बना देते हैं ताकि आपको पता लग जाए। तो पूरी बात का अगर समरी मैं करूं तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, जो लोग बैठकर काम करते हैं, ऑफिशियल वर्क जिनका है, उन्हें गाय का दूध पीना चाहिए। दिमाग से रिलेटेड जिनका काम है उन्हें गाय का दूध पीना चाहिए। जिनको शारीरिक श्रम ज्यादा है, पहलवानी वगैरह करते हैं, शरीर बनाना है, मोटा होना है, भारी भड़कम सामान उठाने का काम है, उन्हें भैंस का दूध पीना चाहिए। बस ये टोटल डिफरेंसेस है। आपको समझ में आया होगा कि किन्हें भैंस का दूध पीना चाहिए, किन्हें गाय का दूध पीना चाहिए। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो अच्छी, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ Share करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।